सरकार की जो चुनौतियाँ हैं, उन चुनौतियों को पार कर कैसे जनता की उम्मीदों पर खरा उतर पाएगा ये बजट। और इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ खास पैनल जुड़ गया है। मैं उनसे आप लोगों का इंट्रोडक्शन करवा देती हूँ। हमारे साथ बीजेपी नेता कैप्टन आईपी सिंह है, रफी अता नेता कांग्रेस, वहीं हमारे साथ परविंदर सेठी राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर वो हमारे साथ इस डिबेट में शामिल होंगे। इफ्रा जान जो कि सोशल एक्टिविस्ट हैं, वो अपने इस तौर पर अपनी बात रखती नजर आएँगी। वहीं अनिल पांडे अर्थशास्त्री हमारे साथ हैं और वहीं संजीव कौशिक राजनीतिक विश्लेषक के तौर पर अपनी बात रखते हुए इस में जन, जो है शामिल होंगे। और वहीं हमारे साथ लखनऊ से हमारे संवाददाता गगन मिश्रा भी लाइव जुड़े हुए हैं, उनका भी हम रुख करेंगे कि आखिर लखनऊ की जनता को क्या कुछ उम्मीदें हैं। तो यहाँ पर अब इस चर्चा की शुरुआत जो है वो करने चलते हैं। और अनिल जी, मैं सबसे पहले आप ही के पास आऊँगी क्योंकि खासा उम्मीदें जो हैं वो आम जन को इस बजट से है और सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो मध्यम वर्ग और व्यापारी वर्ग जो है, क्या कहीं ना कहीं व्यापारी वर्गों में जो है नाराजगी देखने को मिली थी, तो क्या इन तमाम उम्मीदों पर खरा उतर पर उतर पाएँगी Nirmala Sitharaman? अनिल जी।
सरकार पिछली बार की बजट में जो उन्होंने पिछली बार का बजट दो उसमें देखा जाना चाहिए। एक तो अंतरिम बजट पेश किया था पीयूष गोयल जी ने, फिर उसके बाद बजट पेश किया Nirmala Sitharaman जी ने।
जी,
उस बजट को पेश, दोनों बजट के बीच में इतने अल्पकाल में ही लगभग आय व्यय में एक करोड़ साठ लाख या डेढ़ करोड़ से डेढ़ लाख करोड़ रुपए से अधिक का फर्क आया, जिससे सरकार का चिंता में आना स्वाभाविक था। उसके बाद सरकार ने तमाम कदम उठाए फौरी तौर पे अर्थव्यवस्था की जो गिरती स्थिति थी इसको थामने की कोशिश की। सरकार कुछ हद तक कामयाब भी इसमें रही। अब इस बजट में मुझे लगता है कि इनकम टैक्स के बारे में, टैक्स, इनकम टैक्स के बारे में सरकार खासा ध्यान रखेगी। मिडिल क्लास काफ़ी उम्मीद लगाए हुए है। पिछली बार भी मिडिल क्लास को निराश होना पड़ा था। और टैक्स स्लैब जो है पाँच परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट है। दस परसेंट को कहाँ करेंगे या एग्जम्पशन लिमिट को बढ़ाएँगे। पिछली बार तो जो था वो केवल पाँच लाख तक को छूट थी, सबको छूट नहीं थी। इस तरह से और भी तमाम शिक्षा के भी क्षेत्र में किया जाना है। और मुझे लगता है कि इलेक्शन भी सर पे है, तो इलेक्शन का भी, इलेक्शन की भी छाया इस बजट पे दिख सकती है। ग्रामीण क्षेत्र में भी करेंगे, कृषि, कृषि क्षेत्र में भी करने ही जा रही है सरकार। और सबसे बड़ी बात जो सीबीडीटी के सदस्य रहे रंजन साहब, उन्होंने एक जो मसौदा पेश किया सरकार के सामने, उसको लेकर के भी कुछ कहना जल्दबाजी होगी, थोड़ी देर में स्थिति सामने स्पष्ट होने वाली है।
हम्म,
मुझे लगता है कि बहुत बड़े परिवर्तन की भी उम्मीद की जानी चाहिए इनकम टैक्स के क्षेत्र में।
बिल्कुल देखेंगे परिवर्तन क्या आएगा। मैं लौटूँगी आपके पास। संजीव जी, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि कितना खास रहने वाला है Nirmala Sitharaman के इस लाल बही खाते पर पूरे देश की नजर इस वक्त बनी हुई है, कितना खरा उतर पाएँगी?
जी।
देखिए, पिछली बार जब Nirmala Sitharaman के हाथों में हम लोगों ने लाल थैला देखा था तो लगा था कि सब कुछ बदलता हुआ दिखाई दे रहा है और उन्होंने कहा भी था कि एक पुरानी परंपरा, ब्रिटिशकालीन परंपरा है, उसको हमने तोड़ दिया और चेंज कर दिया।
हम्म।
सिर्फ इतने से सब कुछ बदल जाने वाला होता तो आज स्थिति कुछ और होती। एक आम आदमी उसको पता नहीं होता है कि जीएसटी क्या है या आईएमएफ के प्रमुख ने गीता गोपीनाथ ने क्या कहा है, हमारे वजह से विश्व में मंदी है या विश्व के वजह से हमारे यहाँ मंदी है, ये तमाम पढ़े लिखे लोग इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन एक आम आदमी जो है वो सिर्फ ये सोचता है कि आखिर इतनी महंगाई क्यों आ गई है, बेरोजगारी इतनी बढ़ क्यों गई है, हर सेक्टर में धड़ाम क्यों हो रहा है सरकार की तरफ से, सेक्टर डाउन क्यों हो रहा है, चाहे वो ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात कर लें या किसी भी सेक्टर की बात कर लें, तो ये मंदी का जो दौर छाया हुआ है, सारे लोग बड़े उम्मीद से देख रहे हैं क्या करने वाली है, कौन से पिटारे में से वो जिन निकालने वाली है कि सब कुछ दुरुस्त हो जाएगा।
जी।
अभी कुछ देर के बाद में ये स्पष्ट होने लगेगा। लेकिन फिर भी मैं यही कहूँगा कि देश की जनता बड़े उम्मीद के साथ देख रही है। अब चूंकि सरकार की नीति इस तरह की रही है कि कॉर्पोरेट टैक्स आपने कम कर दिया, लेकिन उसमें काम करने वाले लोगों के बारे में आपने सोचा ही नहीं, तो एक आम आदमी जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है, उसको कितनी सहूलियत मिलती है, राहत मिलती है, ये देखने की बात है।
हम्म। बिल्कुल, इस परेशानी को दूर कितना कर पाएंगी Nirmala Sitharaman, इस पर ही सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। परविंदर जी, आप किस तरह से देखते हैं इस बजट को, कितना खास?
देखिए, एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी है vitt mantri के ऊपर और बहुत सारी चुनौतियां हैं और उनका प्रयास भी होगा कि भी हर सेक्टर को वो कवर करें। लेकिन जो सबसे ज़्यादा विषय है वो है लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास का, जो जिसको अपनी रसोई चलानी इतनी मुश्किल पड़ रही है कि जिसमें महंगाई के ऊपर लगाम नहीं है। उनकी नज़र ये है कि जो हमारा जो बेसिक चीज़ है, जो खाना खाना है, वो उस उसकी महंगाई कम हो, रसोई गैस कम हो, बच्चों की शिक्षा इतनी महंगी हो गई है, उनका ट्रांसपोर्टेशन एक बहुत बड़ा फैक्टर है। देखिए, जो रिलैक्सेशन दिया जाता है, जो बच्चों का जो किराया, हमने जितनी भी अपनी एजुकेशन करी है, स्कूलिंग से लेके ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, हमने साढ़े बारह रुपये के ऑल रूट पास के ऊपर करी है, लेकिन ऐसी कोई सुविधा आजकल के जो स्टूडेंट्स हैं उनके पास नहीं है। दूसरा जो है इंडस्ट्री, जो है जो इंडस्ट्री एक आर्थिक मंदी, पहले तो चाइना की मार थी, उसके बाद अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऊपर मंदी है, फिर एक नोटबंदी के भी एक आफ्टर इफेक्ट्स हैं जिसका जिसको झेल रहा है, और उसके लिए स्मॉल स्केल इंडस्ट्री या माइक्रो इंडस्ट्री के लिए कोई भी ऐसा उन्होंने स्कीम नहीं लाए हैं।
हम्म। हम्म।
उस वो भी बड़े उम्मीद से देख रहे हैं कि हमारे लिए जो वित्त मंत्री है क्या पैकेज लेके आएंगे, हमारे लिए लोन, सस्ते लोन की सुविधा होगी, या उस इंडस्ट्री को प्रमोट करने के लिए क्या प्रयास किए जा रहे हैं।
हम्म।
और दूसरी और महत्वपूर्ण चीज़ है किसान, किसानों का एक बहुत
हम्म। जी। यानी कि हर वर्ग को कहीं ना कहीं जरूरी है।
इंपॉर्टेंट फैक्टर है।
फर्स्ट रिएक्शन सभी से ले लेती हूँ जी, सबकी।
सबकी नजरें वित्त मंत्री के ऊपर हैं कि हमारे लिए क्या पैकेज है।
हम्म।
और अभी एक घंटे।
इफ्रा जी, आपको क्या उम्मीदें हैं?
देखिए बजट जो है ये इंटरिम बजट जो है ये एक साल के लिए आता है। इसमें दिखाया जाता है कि किस तबके को हम कितना पैसा देंगे।
हम्म।
तो और इसमें कुछ स्कीम्स भी आती हैं इधर उधर थोड़ा पॉलिसी भी आता है बट प्राइमरीली ये पैसा बांटने की चीज़ है। तो बजट की वजह से इससे इतनी ज़्यादा उम्मीदें लगाने से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है स्पेशली अगर आपका ध्यान इकोनॉमी यानी हमारी अर्थव्यवस्था और रोज़गार पे हो।
हम्म।
हमारी अर्थव्यवस्था और रोज़गार के जो अभी हमको एक धक्का सा लगा है उसके प्राइमरीली तीन कारण है। एक तो कि विश्व की अर्थव्यवस्था खराब है, दूसरा हमें बैंकिंग सेक्टर रिफॉर्म चाहिए, यानी बैंक का रिफॉर्म। इतना ज़्यादा हमारा नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बढ़ रहे हैं, उसके लिए जो आईबीसी लाया था वो काम नहीं कर रहा है, इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड।
जी।
उसके बाद हमारा मेन चीज़ है एग्रीकल्चर। अगर आप सरकार का 2014 का पहला इकोनॉमिक सर्वे देखें, उन्होंने कहा था कि वो एपीएमसी को हटाएंगे और वो नया एपीएमसी मॉडल एपीएमसी लाएंगे, जिसमें हर स्टेट जो है जहां का जो फार्मर है वो डायरेक्टली अपना प्रोडक्ट जो है मार्केट में बेच सकता है। लेकिन हम देख रहे हैं आज छः साल हो गए, एग्रीकल्चर जो है वहां का वहां रह गया और साथ में जो नोटबंदी हुई उसकी वजह से एग्रीकल्चर सेक्टर को एक और धक्का मिला।
हम्म।
तो इसीलिए बजट में चाहे कुछ भी हो, और जीएसटी जैसे आया, जीएसटी में अगर आप देखती रहेंगी, जीएसटी इन इटसेल्फ बहुत अच्छा रिफॉर्म था, लेकिन अगर देखेंगे इन्होंने इतने बार बार कोई पॉलिसी स्टेबिलिटी नहीं है, इतने बार बार इन्होंने अमेंडमेंट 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 लाया कि इन्वेस्टर्स को पता नहीं है एक्सपेक्ट क्या करना है, वो अपना पैसा निकाल रहे हैं। और जीएसटी में ऑलमोस्ट सौ अमेंडमेंट तक ले आई है। तो एक पॉलिसी स्टेबिलिटी सरकार के लिए बहुत ज़रूरी है, अच्छे इकोनॉमिक्स को रखना, आरबीआई से <clears throat> बार बार ना भिड़ना और एक लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक पॉलिसी बनाना।
हम्म। बिल्कुल, कहीं ना कहीं संतुलन बनाए रखने की बहुत जरूरत है।
जी।
आ, बिल्कुल अजय जी आप जी नहीं
मैडम ये इंटरिम इंटरिम बजट नहीं है ये,
सॉरी
बिल्कुल, लेकिन मैं रिएक्शन सबसे ले लूं फिर मैं हम आएंगे इस डिबेट पर।
फर्क होता है इंटरिम बजट।
जी जी गलती से हो गया।
अजय जी आपका क्या कहना है, आप क्या कुछ उम्मीदें रखते हैं इस बजट से?
हो जाता है कोई बात।
देखिए, इस बजट से मुझे ज़्यादा उम्मीदें तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आशान्वित हूँ कुछ अच्छा लेकर आएंगे Nirmala Sitharaman और उनके लिए बहुत ही चुनौतीपूर्ण रहेगा।
हम्म। जी। हम्म।
तो दूसरा बजट है उनका और ये बजट जो है बहुत कुछ तय करने वाला होगा आने वाले समय के लिए।
हम्म। हम्म।
और यदि हम जो उम्मीदें हैं मेरी कि भारत सरकार जो है निवेश के लिए कुछ अनाउंस करेगी जिससे कि निवेशक यहाँ आ सके और निर्यात के लिए भी कुछ फेवरेबल कंडीशन यहाँ बन सके, ये भी रहेगा।
बिल्कुल।
और जिस तरह की जो स्थिति है उसमें <clears throat> आम आदमी की जो बजट है उसके ऊपर कुछ ना कुछ आएगा। <clears throat> आम आदमी की थाली की हम बात करें, जिस तरह से अभी हमारे सभी पैनलिस्ट कह रहे हैं कि आम आदमी की जो ज़रूरत की चीज़ें हैं वो महंगी हो गई हैं या फिर दूर होती चली जा रही हैं, तो उसके लिए कुछ ना कुछ रहेगा, चाहे वो गैस का सिलेंडर हो या आलू, प्याज, दाल, चावल, खाद्यान्न या घरेलू ज़रूरतें हैं, चाहे फिर वो इंटरनेट फैसिलिटी हो या मोबाइल सेक्टर से रिलेटेड हो या पेट्रोल डीजल हो, वो सब लगभग महँगा होता चला जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो उससे उस पर वो क्या लेकर आएंगी वो देखने वाली बात होगी। क्या वो हाउसिंग लोन को सस्ता करती हैं या फिर क्योंकि घर लोगों की जेब से दूर हो गया है, लोग जो है अपनी ईएमआई पे नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो टू व्हीलर की हो, फोर व्हीलर की हो या फिर जो है घर की ईएमआई हो।
हम्म। जी।
तो ये जो है, और जो युवा बेरोजगारी है उसके लिए उनके पास क्या प्लान है, ये सबसे बड़ी देखने वाली बात होगी, क्योंकि जो आत्महत्याओं का आंकड़ा आया है उसमें युवा बेरोजगार ज़्यादा है।
जी।
तो जो बेरोजगारी है वो है।
तो
और रही बात किसानों के लिए, किसानों का
तो यानी कि फ्यूचर प्लानिंग क्या होगी ये कहीं ना कहीं बजट से साफ होगा और देखना होगा कि कितना खरा उतर पाती हैं।
हाँ बिल्कुल।
जितेंद्र जी, आपको तो बहुत ही उम्मीदें होंगी, तो क्या लगता है कि आपकी उम्मीदों पर उतर पाएंगी Nirmala Sitharaman खरा?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो है जब सरकार की ही जेब खाली है, सरकार के पास इस समय कुछ नहीं है, क्योंकि जो हमारी जीडीपी ग्रोथ है, जो भारत की अर्थव्यवस्था है, वो पिछले कई दशकों के पीछे चली गई है।
हम्म।
तो सरकार से ये उम्मीद लगाना कि इसमें बहुत कुछ आएगा, पर तो हो सकता है कुछ सेक्टरों में ठीक लाएं, कोशिश करें, जनता को राहत मिले इससे, हम तो सोचते हैं। परंतु जब जहां सरकार की जेब खाली हो, अर्थव्यवस्था सही ना हो, वहां उम्मीद करना कम कम है।
हम्म। जी।
क्योंकि जिस तरीके से आप देखिए व्यापार की स्थिति क्या है, मैं एक एक चीज करके चलूंगा। व्यापार स्थिति क्या है, निर्यात हमारा डाउन हो, हो चुका है, सरकार का उस तरफ कोई ध्यान नहीं है।
हम्म।
और अर्थव्यवस्था जब निर्यात होगा तभी तो हमारी अच्छी होगी, जब निर्यात ही डाउन हो गया तो अर्थव्यवस्था कैसे सुधरेगी।
हम्म। हम्म।
और जो टैक्स है, टैक्स जो टैक्स की मार है यूरोपियन देशों में देखिए आप, लगभग लगभग बीस परसेंट टैक्स है ज़्यादा से ज़्यादा।
जी।
हमारे यहाँ तीस, तीस परसेंट से लेके और पैंतालीस परसेंट तक का टैक्स है। जो ढाई से पाँच लाख तक के करदाता है उनको भले थोड़ी बहुत राहत हो, पंद्रह बीस परसेंट, पंद्रह कर दें, बीस परसेंट कर दें, जो था पंद्रह परसेंट कर देंगे, परंतु जो ऑल ओवर टैक्स होना चाहिए बीस परसेंट होना चाहिए, हमारे यहाँ तीस से पैंतालीस परसेंट है।
जी।
ऐसा नहीं कर पाएगी, नहीं हो पाएगा, क्योंकि पैसा नहीं है, पैसा भी इकट्ठा करना है, क्योंकि सरकार का दो लाख करोड़ का टारगेट है कि हम किस तरह से टैक्स कलेक्शन कर पाए। और अब कि, रही किसानों की बात सर,
लेकिन बिल्कुल आपके कई सवाल होंगे जितेंद्र जी, मैं फर्स्ट रिएक्शन सबसे ही लेना चाहूंगी। मैं आऊंगी ऐसे जिनके आपने खुद सुना होगा, कई सवाल जो है वो आपके सामने आ गए होंगे, लेकिन उससे पहले हम अपने संवाददाता गगन मिश्रा का रुख कर लेते हैं। गगन, यहाँ पर हमारे साथ पैनलिस्ट मौजूद है, कई तरह के सवाल जो है वो लगातार है। ऐसे में अगर लखनऊ की जनता की बात करें तो वहां के आमजन का क्या रुख है, उनकी क्या कुछ उम्मीद है इस बजट से?
आसमा देखिए, अगर बजट की बात करें तो बजट से उम्मीदें अलग अलग हैं, चाहे वो मिडिल क्लास हो कि मिडिल क्लास की जो आशा है सीतारमन से वो अलग है, महिलाओं की अलग है, सीनियर सिटीजन की अलग है, युवाओं की अलग है।
हम्म। हम्म।
मतलब कि जितने भी सेक्टर हैं उनकी आशाएं अलग अलग हैं। और सबसे बड़ी चुनौती सीतारमन वित्त मंत्री के सामने यही है कि सबको कैसे खुश किया जाए। अगर हम बीते बजट की बात करें तो बीते दो बजट कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए ज़्यादा अच्छे रहे हैं, लेकिन मिडिल क्लास उससे अछूता रहा है। लेकिन इस बार मिडिल क्लास एक आशा की नज़रों से देख रहा है अपने वित्त मंत्री की तरफ से, अपने मोदी सरकार की तरफ कि कुछ इस बार मिडिल क्लास के लिए होगा। जिसमें हम टैक्स की बात करें तो पिछली बार कॉर्पोरेट सेक्टर को काफ़ी छूट मिली थी, लेकिन इस बार मिडिल क्लास को आशा है कि उसका टैक्स स्लैब एटलीस्ट तीन से बढ़ाकर पाँच लाख तक टैक्स फ्री किया जाए, जिससे उसकी जो आमदनी है उसको जो खर्चा करना है वो बढ़े। और सरकार की भी मंशा है कि अगर टैक्स स्लैब बढ़ाते हैं तो कम से कम जो मिडिल क्लास की फैमिली है, मिडिल क्लास के लोग हैं, वो खर्चा ज़्यादा करें। साथ ही साथ युवाओं की जो आशा है, युवाओं की आशा बेरोजगारी है कि बेरोजगारी हटे, रोजगार बढ़े, जितने जितने ज़्यादा उद्योग लग सके, कॉर्पोरेट सेक्टर उत्तर प्रदेश में आ सके, लखनऊ में लग सके, जिससे उनको रोजगार बढ़े। शिक्षा का ऋण है, शिक्षा का जो लोन मिलता है उसमें जो ब्याज होता है वो कम हो। मिडिल क्लास को और युवाओं की बात हो गई, महिलाओं की जो एक आशा है कि जो उनकी रसोई है उसमें ज़्यादा भार ना पड़े। अगर रसोई अगर भार पड़ा तो वहीं से पूरा घर का बजट बिगड़ता है। तो महिलाओं को आशा है कि कम से कम इस बार वित्त मंत्री महिला है, इसलिए वो रसोई का जरूर सोचेंगी।
बिल्कुल। चलिए गगन, फिलहाल के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका जुड़ने के लिए। तो खासा उम्मीदें, चाहे वो व्यापारी वर्ग हो, किसान हो या आमजन हो या महिलाएं हो, सभी को उम्मीदें हैं कि वित्त मंत्री उनकी उम्मीदों पर खरा उतरे। और इसी पर हम चर्चा को जारी रखे हुए हैं। कैप्टन आई सिंह जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। आपने तमाम लोगों की बात सुनी होगी, लेकिन एक दशक का सबसे कठिन टेस्ट, क्या पास होंगे वित्त मंत्री?
बिल्कुल बिल्कुल, ये बजट बिल्कुल जो है ना, खास करके महिला, गृहिणी महिलाओं को देख के बनाया जाए, बनाया गया है और इसमें बिल्कुल सरकार खरी उतरेगी।
जी। हम्म। हम्म।
और बाकी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो देखो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार के ऊपर डिपेंड करती हैं, तो उसके लिए अगर सरकार को उसमें दोषी ठहराया जाए तो मेरे हिसाब से तो ठीक नहीं होगा।
जी। तो सर किसे?
बा, बाकी नहीं, सरकार जो जितनी भी चीज़ें हैं सरकार अपने हिसाब से उनको लेके चलती है और उनमें जहाँ तक अभी जैसे पिछली बार जो एक छोटा सा जो जो लोगों को एक अपने उसमें दिया था इनकम में, तो ऐसे इस तरह से काफ़ी चीज़ें हैं जो सरकार जो इतना राहत देती है दे, देती है।
हम्म।
राहत कभी सरकार ऐसा नहीं सोचती कि हमारे रहते हमारी सरकार में किसी को कहीं से कोई चीज़ की कमी रह जाए।
हम्म।
सरकार पूरा करती, मगर कुछ अंतर्राष्ट्रीय बाजार के मार्केट के ऊपर भी डिपेंड करता है, तो वहाँ पर सरकार कुछ कर नहीं पाती, क्यों सरकार के हाथ में इतना कुछ होता नहीं है।
हम्म। हम्म।
बाकी सरकार कभी नहीं सोचती कि हम जो है ना अपने देश में लोगों को कुछ ना देना चाहें। अभी जैसे प्याज की बात चल रही थी, बोले प्याज एक सौ बीस रुपये, तो प्या, तो मैं नहीं, तो वही मैं कहना चाह रहा हूँ, प्याज तो ये अभी नहीं होता है, प्याज तो बहुत पहले से भी होता आया है।
सर महंगाई तो हुई है ना सर? हाँ।
मनमोहन सिंह ने तो एक बार ये भी कहा था कि प्या, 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 नहीं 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 हम, हम उसको नहीं दोहराना चाहते, हम उसको नहीं दोहराना चाहते, मतलब एक बात बता रहे हैं कि ये तो प्याज कोई सरकार थोड़ी बेचती है, मगर ये है, ये तो क्या किसान का सामान है, वर्षा हो गई, कम हो गया तो उसके भाव बढ़ गए।
जो पहले से होता है सर वही होता रहेगा आगे भी। जी जी। हम्म। हम्म।
तो इन चीज़ों के नहीं, सरकार की भूमिका है, क्यों नहीं?
इसमें सरकार की कोई भूमिका नहीं है। सरकार सरकार उसका भंडारण नहीं कर सकती है।
सरकार की भूमिका है। सरकार सरकार भंडारण कर
पैंतीस हज़ार क्विंटल से ज़्यादा लाख लाख पैंतीस हज़ार लाख क्विंटल से
वो पहले भी होता है ना सर, संजीव जी
सरकार
ज़्यादा प्याज बर्बाद हो गया ये।
पहले भी होता है ना, तो ये भी तो करेंगे।
नहीं नहीं, सरकार भंडारण कर सरकार भंडारण करती है, मगर बरसात बरसात होने की वजह से महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा प्याज महाराष्ट्र में होता है।
इसे नहीं संभाल पाया, इसमें सरकार की गलती नहीं है।
और महाराष्ट्र में आपने देखा कि वहाँ कितनी बाढ़ आई थी।
आपको पता है इस साल कितना प्याज सड़ गया है केवल उचित भंडारण की वजह से?
नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं हुआ है।
नहीं जानकारी आपको।
ये ये हमें सब जानकारी है, मगर ये यहाँ बैठ के बातें, ये आप जो कह रहे हैं ये कहने लायक नहीं है, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। वहाँ बरसात हुई है, बाढ़ आई है, जो
सर
ऐसा ही हुआ है आजमी
जो
फिर कैसा
साहब।
जो जितना पैदावार,
हुआ है, महंगाई कैसे होगी सर?
सरकार के गलत नीतियों के वजह से देश की स्थिति यह है कि आर्थिक मंदी है, महँगाई है, बेरोजगारी है।
जितना नहीं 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 सर, को, को कौशिक जी कहना बहुत सरल होता है, आप जिस तरह से कह रहे हो उसमें मैं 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 नहीं, विपक्ष से नहीं कहें, आपका अधिकार है कहने का, आप आप कह सकते हैं, मगर एक बात बता रहा हूँ, ये सच्चाई है कि महाराष्ट्र में जिस तरह से बाढ़ आई थी, आपने देखा कि महाराष्ट्र में बाढ़ लगा लग तीन महीने तक रही है, और उस, वही सीजन जो है ना उस टाइम वहाँ फसल का होता है, प्याज का होता है।
आप क्यों नहीं मानते? तो किससे हम कहें? विपक्ष से कहें? छोड़िए प्याज को, आगे बढ़िए।
तो सर आपने कदम क्यों नहीं उठाए?
अच्छा,
मेरे भाई, जब तक आर्थिक व्यवस्था देश की दुरुस्त नहीं होगी, रोज रोजगार कैसे मिलेंगे लोगों को, महंगाई कैसे कंट्रोल पाओगे? आपको इस समय की जानकारी नहीं है इन चीजों पर कैसे कंट्रोल किया जाएगा।
आर्थिक नहीं, आर्थिक
या तो इस तरीके की जानकारी देखो, यहाँ पूरी दुनिया देख रही है, बजट के ऊपर चर्चा करें आप।
आ बिल्कुल
आप हमेशा कांग्रेस के दिमाग पर टिके रहते हैं। अब यहाँ कांग्रेस की कोई बात नहीं है, बजट अपनी सरकार के गुणगान करो, क्या अच्छा कर सकती है, जनता के लिए क्या भला ला सकती है, महिला गृहिणी बहनों के लिए क्या थाली में सस्ता हो सकता है, आप उस पर चर्चा करिए।
नहीं नहीं, हम हम कांग
आप, आपके दिमाग में कीड़ा घुसा हुआ कांग्रेस का।
बिल्कुल नहीं नहीं नहीं,
अनिल जी आप मुस्कुरा
अरे कांग्रेस चली गई।
कांग्रेस का कांग्रेस का कीड़ा हमारे कतई नहीं है, ठीक है ना।
रहे हैं, ये तो फिर डिबेट में मौका ही नहीं देंगे आप लोगों को बोलने का।
कांग्रेस की तुलना हम अपने से कभी कर भी नहीं सकते हैं।
अनिल जी मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आखिर सरकार संतुलन कैसे बना पाएगी, क्या कोई है ऐसा विकल्प संतुलन बनाने का?
एक और सेक्टर छूट गया था मैडम जिस पे बड़ी उम्मीद की जा रही है, जो पेट्रोल प्रोडक्ट है इस पे एक्साइज ड्यूटी के लिए।
जी। हम्म। जी।
एक्साइज ड्यूटी से करीब अगर इस पे इनपुट क्रेडिट दे दी जाए तो पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का जो बोझ है पेट्रोलियम कंपनियों पे, इससे भी लाभ होगा।
हम्म। जी।
अभी आपने कहा कुछ चीज़ें वाकई में सोचने वाली हैं।
हम्म।
एक परसेप्शन बन गया, उससे बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। मैं किसी राजनीतिक पार्टी से तो संबंध रखता नहीं।
बिल्कुल।
ऑटो सेक्टर में गिरावट नहीं है मैडम, टाटा नहीं है मैडम, पूरे जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ।
बिल्कुल है। जी। बिल्कुल।
पिछले साल दिसंबर को जो क्वार्टर खत्म हुआ था उसमें टाटा मोटर्स को लगभग उनतीस हजार करोड़ रुपए का घाटा था और इस साल सत्रह सौ छप्पन सेम सेम पीरियड में दिसंबर 19 में सत्रह सौ छप्पन, सत्रह सौ अट्ठावन, लगभग सत्रह सौ साठ करोड़ रुपए के फायदे में है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बजाज मोटर्स फायदे में है और अब तक का सबसे बड़ा विदेशी मुद्रा भंडार सरकार का है, वो लगभग छियालीस हजार दो सौ सोलह हजार यूएस डॉलर है, लगभग पैंतीस छत्तीस बत्तीस तैंतीस लाख करोड़ रुपए के करीब है।
हम्म। हम्म।
विदेशी मुद्रा भंडार उच्च स्तर पे है। सरकार के पास वाकई पैसे की कमी नहीं है।
हम्म।
वो कौन से ऐसे कारण हैं, वो कौन सी ऐसी मजबूरी है कि वो कौन से ऐसे कारण हैं, वो कौन सी ऐसी मजबूरी है जिससे सरकार महँगाई पे या अर्थव्यवस्था की गिरती स्थिति को थाम पाने में उतना सफल नहीं हो पा रही जितना होना चाहिए।
कौन से कारण है आईसी सिंह जी?
सरकार प्रयत्नशील है, सरकार संवेदनशील भी है। सरकार की संवेदनशीलता का पता इससे लगता है कि जब भी इस तरह की बात आती है तो केवल मीटिंग पे मीटिंग नहीं होती है, तुरंत स्टेप्स उठाए जाते हैं।
हम्म।
सरकार ने अर्थव्यवस्था को थामने के लिए रियल सेक्टर पे भी अपनी ताकत लगाई, बैंकिंग रिफॉर्म पे भी गवर्नमेंट पूरा फोकस कर रही है। और अभी स्थिति, अगर अभी तत्काल की स्थिति ले तो कंजम्पशन में उसमें बढ़ा, उपभोग खर्च बढ़ा है।
हम्म।
और मुझे लगता है निश्चित तौर पे अगर आंकड़ों पे हम विश्वास करें, आंकड़ों को आधार और आंकड़े ही आधार किसी भी चीज के बहस का आधार भी होते हैं, आंकड़ों के आधार पे अर्थव्यवस्था अब उठती दिख रही है, इसमें कोई संदेह नहीं है।
हम्म। जी।
सही बात।
अर्थव्यवस्था सुधार की तरफ जा रही है।
हम्म। लेकिन कुछ ना कुछ कारण ज़रूर है जो चुनौती साबित कर रहे हैं सरकार के सामने।
कई चुनौतियां मैडम, कई चुनौतियां हैं।
नहीं, कई चुनौती बिल्कुल
जी।
जैसे एक गलती कर दी, पता नहीं कौन से अर्थशास्त्री थे, हर चीज की जैसे मुद्रिक मौद्रिक नीतियों की भी अपनी एक सीमाएँ होती हैं।
हम्म। जी।
इन्होंने जब इनको नोटबंदी लाए, डिमोनेटाइजेशन के तुरंत बाद इनको जीएसटी नहीं लाना चाहिए था।
हम्म।
भारत का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हमारी जो व्यवस्था है, वो जीएसटी डिमोनेटाइजेशन के बाद तुरंत जीएसटी जीएसटी का लोड ले पाने की स्थिति में नहीं थी।
हम्म। हम्म।
आज की डेट में जीएसटी का रिटर्न फ़ाइल हो रहा है, रिटर्न फ़ाइल ही नहीं रहे, ऑटो लॉग आउट हो जा रहा है। Who will take the responsibility?
hmm. हम्म।
पूरा व्यापारी परेशान है, सारे टैक्स कंसल्टेंट्स परेशान है।
हम्म।
जीएसटी ने व्यापारियों को, व्यापारियों से जुड़े हुए लोगों को, कर सलाहकारों को परेशान तबाह करके रख दिया है, उनकी मानसिक, उनको मानसिक रोगी बना के रख दिया है और सरकार इस पे कुछ कर ही नहीं रही है।
हम्म।
लेकिन ये भी नहीं कहा जा सकता करी नहीं। मैं इसमें लास्ट अपडेट देना चाहूंगा।
जी।
इन्फोसिस के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट को और वाइस प्रेसिडेंट को, जहाँ तक मुझे जानकारी है विश्वस्त सूत्रों से, वो आप लोगों का लैंग्वेज है विश्वस्त सूत्रों को, लेकिन मुझे भी जानकारी है कि सरकार ने vice president, senior vice president और वाइस प्रेसिडेंट इन्फोसिस के तलब किया है और इस बारे में कुछ ठोस कदम उठाने को कहा है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ये इस तरह का सरकार कदम उठा रही है, लेकिन जीएसटी ने तबाह करके रख दिया, इसमें कोई दो राय नहीं है।
बिल्कुल, परविंदर जी, क्या आप भी सहमत जीएसटी ने तबाह करके रख दिया? और शायद आज वजह यह भी है कि लोगों को आज भी कुछ ना कुछ जीएसटी के बारे में जानकारी उतनी नहीं।
देखिए जो
बिल्कुल फ्रीक्वेंटली नहीं कर पा
जी।
देखिए मैं मैं अर्थशास्त्री तो नहीं हूँ, लेकिन मेरे को जो लगता है, जो इस देश की अर्थव्यवस्था को जो तहस नहस किया वो नोटबंदी ने किया है।
रहे हैं लोग, यूज नहीं करने दे रहे।
जी।
बिल्कुल सही बात।
नहीं, मुझे लगता है जीएसटी ने किया है।
नोटबंदी एक इतना बड़ा फैक्टर है, अगर नोटबंदी को अगर आप तरीके से करते तो ये बहुत अच्छा डिसीजन होता, लेकिन नोटबंदी से हम, मुझे लगता है कि 20-25 साल पीछे चले गए हैं।
तो मैं बताऊँगा।
हम्म।
हमारे देश की अर्थव्यवस्था संभलते संभलते, देखिए जब कुछ अच्छा होता है ना वो नजर आ जाता है, हमें किसी आंकड़े की जरूरत नहीं होती।
बिल्कुल। जी।
आंकड़े तो सिर्फ एक गुमराह करने की बात है।
हम्म।
देखिए अब आप जो हमारी ग्रोथ चल रही थी वो पांच से लेके दो पे आ गई है, अब उसको हम पांच पे लाएं, यही एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए।
हम्म।
लेकिन जो स्मॉल स्केल इंडस्ट्री है या माइक्रो इंडस्ट्री है उसको देश को संभालने की जरूरत है।
हम्म।
दूसरी बात, आप जो कह रहे हैं जीएसटी, किसी भी देश के अंदर टैक्स ज्यादा नहीं होना चाहिए, टैक्स हमेशा रीजनेबल होना चाहिए।
हम्म।
और दूसरी महत्वपूर्ण बात मैं ये कहना चाहता हूं कि हमारे देश के अंदर एक मैकेनिज्म की कमी है। हमारा इतना बड़ा देश है जिसमें टैक्स पेयर कितने हैं, इसका डाटा अनिल जी ज्यादा बेहतर बता पाएंगे,
हम्म।
More more than five crore more than five crore.
क्योंकि हाँ देखिए 125, 130, 135 करोड़ के देश के अंदर टैक्स पेयर, अगर जन, अगर देश की सरकार इसके ऊपर तवज्जो दे तो हमारी सारी समस्याएं हल हो सकती है।
जी।
आप ये देखिए, जो एक आम व्यक्ति है जो रेडी लगाता है, जो जो खाने पीने का काम करता है, वो कोई टैक्स नहीं देते और उनकी इनकम अनलिमिटेड है।
हम्म। हम्म।
अगर सरकार एक तरह से बाध्य करे कि हर व्यक्ति को किसी भी काम के लिए पैन कार्ड की आवश्यकता है, चाहे वो रेल में सफर करे, चाहे वो प्लेन में सफर करे, चाहे वो केबल का कनेक्शन ले, चाहे वो इंटरनेट का कनेक्शन ले, चाहे वो मोबाइल का कनेक्शन ले, जो टैक्स पेयर है उसको एक एक्स्ट्रा बेनिफिट देने की आवश्यकता है।
हम्म।
जब सारा देश, मैं कहता हूं अगर 60-70% लोग भी टैक्स देंगे तो सारी समस्या का समाधान हो जाएगा।
आई सिंह जी, कितने सारे विकल्प आप लोगों की तरफ से हैं और जिस तरह की स्थिति से अभी फिलहाल देश गुजर रहा है, तो क्यों ऐसे कदम नहीं उठाए जा रहे हैं? आपने खुद सुना होगा परविंदर जी को, वो जो जिस तरह से विकल्प रखते हुए नजर आ रहे हैं। नोटबंदी भी उन्होंने एक कारण बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर तरीके से होता तो शायद इस तरह की स्थिति से नहीं गुजरना होता। तो क्यों कदम नहीं उठाए जा रहे हैं, क्यों कारण बन जाते हैं?
नहीं, देखो देखो नोटबंदी का जो कहना चाहेंगे तो ये गलत होगा।
जी।
नोटबंदी एक हमारा ऐसा कदम था, जितने भी नोटबंदी से ही हमारे देश में टेररिस्ट फैला हुआ था जगह जगह।
जी।
आपने देखा होगा कि हमारी जब सरकार नहीं आई थी उससे पहले में पहले यहाँ पर हिंदुस्तान में टेररिस्ट की क्या स्थिति थी, कोई शहर बकाया नहीं था जहाँ टेररिस्ट की घटनाएं, उग्रवादी घटनाएं ना हो रही हों।
हम्म। हम्म। आप रुक गई हैं सर?
बिल्कुल रुकिए आप, नहीं ये तो सभी जान रहे हैं कि तो हमने अब टेररिस्ट जो है ना श्रीनगर पे ही सिमट दिया है, वहां भी नहीं है, वहां भी इक्का दुक्का घटना कभी कभी होती है, बाकी हमने पूरे हिंदुस्तान से उसको क्लोज कर दिया है।
जी। जी। हम्म। हम्म।
तो ये जितना भी नोटबंदी इसीलिए जरूरी थी कि उन एक
गढ़चिरौली में क्या हुआ था?
सर मैं एक जवाब देना चाहूँ।
मिनट, एक मिनट मेरी सुन ले पहले, मेरे सुन, आप मेरी भी सुन ले, मैं आपके बीच में नहीं बोल रहा हूं,
टेररिज्म
पैसे से
आप सुन ले मेरी। तो जितना जो उनको फंडिंग हो रही थी वो कहां से हो रही थी, बाहर से हो रही थी, और उसमें खास ए, एक, एक, एक मिनट मेरी सुन, आप, आप मेरी, मेरी बात तो आप मेरी भी तो आप मेरी बात सुन लें, मैं आपकी सुनूंगा खूब।
बाहर वालों को नोटबंदी से क्या इफेक्ट है सर? टेरर फंडिंग नहीं, आपकी बात को मैं पॉइंट आउट कर रहा हूं।
आप, आप जब से कह रहे हैं मैंने आपकी कोई बात का वो नहीं किया है ना, बीच में बोलता हूं मैं किसी के में। तो आप ये देखिए, नोटबंदी से नुकसान किसी को क्यों हुआ, नहीं हुआ। नोटबंदी से नुकसान उनको हुआ जो काला धन छुपा के बैठे थे, दो नंबर का पैसा जमा के
हम्म।
काला धन आ गया, काला धन आ गया कि कितना आया,
बैठे, एक बिल्कुल आ गया, बिल्कुल आ गया, बिल्कुल आ गया। वो, वो, अरे मैं बता रहा,
तो हिसाब क्यों नहीं दिया सर?
कहां है
ठीक है जितेंद्र जी, आप कुछ
बता, बता रहा हूं, आप देखते जाए ना,
जी जी जी
कहना चाह रहे हैं?
जिन्होंने गो, जिन,
जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ,
जी
जिसनो, जिन्होंने गोडाउन
सर?
नोटबंदी से जो है,
भर रखे थे नोटों
आ, आ,
अरे सुनिए सुनिए सुनिए, सुन लीजिए, नोटबंदी से देश को नुकसान हुआ,
से, आप मेरी बात सुने, आप बीच में ना बोले, मैं, आप, मैं आपके बीच, मैं आपके बीच में नहीं,
सर आप गलत डाटा दे रहे हैं तो
सर एक सवाल सुन
सुन
बीच में
लीजिए, आप जवाब दे
लीजिए
बोलना
रहे हैं।
ना,
गलत डाटा नहीं, डाटा
पड़ेगा।
सुनो सुनो, नोटबंदी
गलत आप दे रहे हैं।
आपका डाटा गलत है,
से जो है देश को नुकसान हुआ।
जितना दो
एब्सोल्युटली रॉन्ग।
जिस समय नोटबंदी हुई दो लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए का नुकसान हुआ देश को, आपको
नंबर का नोट चल रहा था, जाली नोटों की स्थिति क्या थी?
सर जाली नोट ये अलग
जानकारी नहीं है।
जाली नोट
चीज है।
तो सर हिसाब क्यों नहीं दे देते आप लोग?
एटीएमओ से निकल रहे थे, जाली नोट एटीएमओ से निकल रहे थे
अरे
हिसाब क्यों नहीं दे देते?
कांग्रेस काल में।
सुनो, काला धन आया नहीं, सुन लो।
वो बंद, वो उसको बंद करने के लिए नोटबंदी ज़रूरी थी।
देश की अर्थव्यवस्था तुमने 45 साल पीछे ले गए देश को। जो हमारे देश की स्थिति 45 साल पहले थी, आज अर्थव्यवस्था की व्यवस्था वैसी ही हो गई है।
हम्म
दो लाख छत्तीस हज़ार करोड़ का नुकसान हुआ, आपको जानकारी नहीं है, मैं बता
हम्म।
बिल्कुल नहीं, आप आप आंकड़े पढ़ के आए, आपको जानकारी नहीं, आप आंकड़े पढ़ के आया करें, खाली खाली सर, यहाँ बैठ कर सरकार का विरोध करना ना जाने, आपके आपके पास आंकड़े सिर्फ़ एक होते हैं कि सरकार का विरोध करो, जैसे भी करो, आज ऐसा कुछ नहीं है।
देता हूँ। नोटबंदी से आप पढ़ लीजिए, ये सरकारी आंकड़े बता रहे, रिज़र्व बैंक बता रहा, हम नहीं बता रहे। और तमाम यदि आपके पास पैसा होता, सुनिए, नहीं हम विरोध नहीं कर रहे, ये आरबीआई कह रहा, हम नहीं कह रहे।
Are आरबीआई के आंकड़े नहीं है, ये आंकड़े नहीं, आप गलत कह रहे हैं, आप आप गलत कह रहे हैं, आपने तो सिर्फ़ एक मोटो बना लिया कि हमें तो सिर्फ़ मोदी सरकार का विरोध करना है।
RBI ने ये, अरे यार आपको जानकारी नहीं है, हमने कहा क्या है, आरबीआई कह चुका है आर्थिक आर्थिक स्थिति देश की कमर तोड़ने का सिर्फ़ ये नोटबंदी इनका गलत फैसला था, जिसे आज सही क्यों नहीं लेते चुनाव में, यदि सही है तो
आज किसी क्षेत्र में कहीं कोई मंदी नहीं है, कतई गलत नहीं था, नोटबंदी हंड्रेड परसेंट सच था। वो नोटबंदी नहीं होती तो देश में जितना जाली नोट हो रहा था वो नोट यही चलता रहता।
आप मत मानिए। देखिए आप मानो मत मानो,
आपने
एक एक मिनट, एक मैं आपको उदाहरण, एक मिनट मेरा उदाहरण, अरे मेरा
बहस का मुद्दा नहीं है, आप मानो या मत मानो,
चलिए
उदाहरण सुने,
मतलब
जितेंद्र जी सुन लीजिए
मे,
मंदी नहीं है,
जब
मेरा
आप कह रहे हैं मंदी नहीं है, आपने स्टेटमेंट खत्म कर दी।
मंदी नहीं है, बेरोजगारी नहीं है,
आ, इन,
आप आप मेरा उदाहरण सुने, बिल्कुल नहीं, आप एक उदाहरण सुने,
महँगाई नहीं है, हम लोग बैठ के फोकट में यहाँ चर्चा कर रहे हैं।
आ, आपने बड़ी हास्यप्रद बात कर दी।
आप आप सुने, आप सुने, गोरखपुर के पास नेपाल बॉर्डर, इंडिया हिंदुस्तान और नेपाल का बॉर्डर है।
जी।
गोरखपुर के पास में लगा हुआ एक जो है ना बैंक था एसबीआई का ब्रांच थी, उसके अंदर तीन करोड़ डुप्लीकेट करेंसी पकड़ी गई।
चलो बताइए।
और किसने पकड़ी? ईडी ने, ईडी ने पकड़ी। जब उनसे पूछा गया तो ये कहां से आई, तब उसका कहना था, बोला सर ये हमारे नहीं है, पूरे में भरी भरी पड़ी है। और उस टाइम वित्त मंत्री हंसे नहीं, आप सुने, हंसने की मतलब ये बात नहीं है। जब बैंक का जो अधिकारियों से, बैंक अधिकारियों से पूछा गया तो कहां से आए, तो उन्होंने कहा सर ये मेरे पास नहीं है, सारी बैंकों में है।
आप बात ही ऐसी कर रहे हैं बच्चों वाली।
उस टाइम एक मिनट, उसमें उस टाइम वित्त मंत्री कौन था?
आप
आपके चिदम्बरम जी थे। ये उनकी पूरी करेंसी उनकी बैंकों में भराई हुई थी।
अरे कब तक कांग्रेस के पीछे छुपोगे,
तो सर आप निकाल के ले आए तो साहब।
कांग्रेस के पीछे, कांग्रेस के कांग्रेस के किए हुए कारनामे को समेटने में समय तो लगेगा।
कब तक कांग्रेस के पीछे छुपोगे? अब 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 छह साल से आप काम कर रहे हो, इसको सुधारिए ना।
चलिए इफ्रा जान कुछ कहना चाह रही है, इफ्रा से सुन लेते हैं।
जो जो कांग्रेस गड्ढे कर गई उसको
इफ्रा
फिर फिर भी आठ परसेंट
भरने में समय लगेगा।
सर आप दोनों से
जीडीपी थी कांग्रेस के जमाने में, आठ परसेंट जीडीपी थी, तुम्हारे
देखिए
सर यहाँ
कितना समय
यहाँ चार
पर राजनीति
चाहिए?
परसेंट रह गई है।
देखिए देखिए देखिए, आप आरबीआई का ये अपना रिपोर्ट पढ़ लीजिए, आप कहेंगे आपके पास आंकड़े नहीं है।
नहीं हो रही है। जी
आरबीआई खुद कहती है कि नोटबंदी की वजह से 99 यानी निन्यानवे परसेंट से ज्यादा नोट एक्चुअली आरबीआई के पास वापस आ गए। इसका मतलब जो वो जिन दहशतगर्दों से आप डरा रहे हैं, कह रहे हैं दहशतगर्द थे, वो थे, ये थे, उन सब ने अपना अपना नोट वापस जमा करके बैंक में भर दिया। आप आरबीआई का अपना रिपोर्ट पढ़ लीजिए। डिमोनेटाइजेशन से हुआ क्या? डिमोनेटाइजेशन से एकदम जब आप इकोनॉमी से पैसा निकाल देंगे, जो इनफॉर्मल सेक्टर हमारा है, देखिए हमारे देश में वो है जिनके पास प्रॉपर कागजात हैं, लेकिन वो लोग भी 90 परसेंट नब्बे परसेंट वो हैं जो इलीगल नहीं है। जैसे आपका रेडी वाला, आपका कॉन्ट्रैक्टर, आपका जो घर में प्लम्बर है, वो सारे लोग काम करते हैं, वो बेचारे क्रिमिनल नहीं है, लेकिन उनका बिजनेस रजिस्टर्ड नहीं है। जो रजिस्टर्ड बिजनेस नहीं था, उनके पास प्रॉपर बैंक अकाउंट्स नहीं थे, उस इनफॉर्मल सेक्टर की कमर टूट गई और उस इनफॉर्मल सेक्टर में हमारे 90 परसेंट लोग एम्प्लॉयमेंट जो हमारी रोज़गार है, उसी लिए है।
मोदी जी ने इसीलिए बैंक अकाउंट खुलवाए, इसीलिए बैंक अकाउंट खुलवाए थे। किसी को जो है ना ऐसा नहीं रखा कि जिसका बैंक अकाउंट ना हो, सबके बैंक अकाउंट खोले गए थे।
तो फिर क्यों तो फिर क्यों डिमोनेटाइजेशन से डिमोनेटाइजेशन से 99 परसेंट वापस आ गया?
बैंक अकाउंट तो बाद में खुले।
आप क्यों नहीं मानने को तैयार हैं कि ये फेल हो गया था?
बाद में नहीं खोले, मोदी सरकार आते ही शुरू हो गया था ये।
और इससे
फ़र्स्ट
सर एक दिन में थोड़ी खुल गए।
ये सिर्फ़ एक कहते
संजीव जी तो क्या वाकई नोटबंदी एक बड़ी वजह?
मैं आपको बताऊँ, देखिए
क्या कहा गया था? आप आप सारी बात छोड़ दीजिए।
जी।
नोटबंदी करने के लिए प्रधानमंत्री का वो तहरीर याद है रात में जब वो टीवी पे आके बोल रहे थे। आप बताइए कि उसमें से कोई एक चीज़ पूरी हो गई हो, पत्थरबाजी रुक जाएगी, काला नोट, काला धन खत्म हो जाए।
हम्म।
पत्थरबाजी रुकी है, कौन चुकी
सर
सुनिए तो सही, अरे दस हज़ार से ज़्यादा पत्थरबाजों पर
पत्थरबाजी आज रुक चुकी है। अरे आ, नहीं नहीं नहीं, आप
पूरे
कश्मीर में आपने
गलत आंकड़े दे
देश में प्रोटेस्ट है।
वापस लिया केस, केस वापस लिया आपने।
रहे हैं। आज पत्थरबाजी कश्मीर में बंद हो चुकी है, कमर तोड़ दी हमने
सुनिए सुनिए, ये मुद्दा नहीं है,
सर क्या मैं इसका
पत्थरबाजी की।
ये मुद्दा नहीं है, ये
एक जब कश्मीर का मैं एक जवाब
पत्थरबाजी जो सेना के
ये मुद्दा नहीं है,
देना चाहती हूँ।
ऊपर खुले आम पत्थरबाजी होती थी वो आज बंद हो चुकी है।
ये मुद्दा नहीं है। अभी मेन मुद्दे पे आते हैं ना।
एक सेकंड सर एक कश्मीर का जो ये पत्थरबाजी का जवाब दे देती हूँ।
काला धन खत्म हो जाएगा, जाली नोट बंद हो जाएँगे, देश की आर्थिक मंदी खत्म हो जाएगी, जो नोट लेके लोग बैठे हुए हैं वो सारे आ जाएँगे, चलन में आ जाएँगे, फिर सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा।
हम्म।
हुआ क्या?
अनिल
मैं इसमें कुछ
लोगों
जी, आप तमाम चीज़ों
कहना
ने लाइन में लग लग के सवा सौ से ज़्यादा लोगों की जान चली गई,
को सुन रहे हैं। अनिल जी, क्या वाकई
नहीं, आप
लोगों ने बलि
इकोनॉमी को दुरुस्त कर पाएँगे
कोई कोई जान
चढ़ा दी, लोग
वित्त मंत्री इस बजट में?
नहीं चली चली गई, किसी की जान नहीं चली गई।
अपना पूरा नोट ले, अरे लगा,
आप ये गलत आंकड़े ना दे। आप आपने तो ये
अरे क्या बोल रहे हैं आप?
अनिल जी
कहाँ है आप?
बता दिया, नहीं
कैसी
डिमोनेटाइजेशन
अनिल जी,
बात कर
आपने ये बता
की वजह से लोग
रहे हैं?
दिया मुझे
कहाँ
ये डिबेट देखिए
मरे।
सरकार
है आप?
कहीं और मत लीजिए,
के खिलाफ बोलना है,
कहाँ है आप?
अपनी अपनी बात रखिए सर।
सरकार के अच्छे, आपने ये नहीं कहा अरे हमने आर्टिकल 370 हटाया, आप उसकी तारीफ़ नहीं करी।
लोगों की, लोगों की लाइन में लोगों की जान नहीं गई, लोगों की जान
आपने जो है ना पत्थरबाजी हमने वहाँ बंद करी, हमने वहाँ उग्रवाद बंद किया,
मैं पत्थरबा
कश्मीर से है, सुनिए,
आपने उसकी तारीफ़ नहीं करी।
मैं कश्मीर कश्मीर से हूँ ना, ठीक है।
कश्मीर से है, सुनिए, कश्मीर से है, सुनिए,
हमने नवंबर में ये लोग बोल रहे हैं पत्थरबाजी कश्मीर में बंद हो गई। नवंबर में हम लोगों ने मिनिस्ट्री ऑफ़ होम अफेयर जो अमित शाह के अंडर आता है, उनको एक आरटीआई एप्लीकेशन दिया कि आप बताइए पत्थरबाजी के आंकड़े। जुलाई में पत्थरबाजी 29 यानी 30 के करीब पत्थरबाजी हुई। अगस्त में 370 हटाने के बाद 660 से ज़्यादा पत्थरबाजी के इंसिडेंट्स हुए, यानी एक ही महीने में 200-300 प्रतिशत ज़्यादा पत्थरबाजी इंक्रीज हो गई है।
लीजिए आप
आप आरटीआई का जो हमने दिया है वो आरटीआई हमने ऑनलाइन भी सबको रखा है। आप देखिए पत्थरबाजी और विरोध और वायलेंस के केसेस इंक्रीज हुए हैं 370 हटाने के बाद, यानी बड़े हैं। और ये
चलिए, ये तो
बिल्कुल
डेटा अमित शाह की
आ, बिल्कुल
नहीं, बिल्कुल बंद हो चुका है।
मिनिस्ट्री से आता है।
आएँगे इस पर, लेकिन अनिल जी के पास चलते हैं।
ये नहीं इफ्रा मैडम, ये बिल्कुल जो है ना ये चीज़ें आपकी जो है ना,
आई सिंह आई सिंह
सर मैं आपको
नहीं नहीं आप नहीं,
जी,
आरटीआई भेज देती हूँ,
आप आरटीआई आरटीआई आप हमें दिखाएँ कहाँ है आरटीआई,
अनिल जी अनिल जी, अगर आप
मैं दे देती हूँ आपको आरटीआई।
आप दिखाएँ मुझे कहाँ है।
तक आवाज़ पहुँच पा रही है तो
जी मैं
नहीं,
मैं
देती हूँ आपको, मैं
बिल्कुल
आपसे जानना चाहूँगी, इकोनॉमी एक बड़ी
आपको आरटीआई दे देती हूँ।
पत्थरबाजी की कमर आज कश्मीर में टूट चुकी
चुनौती।
क्या झूठ, सरासर झूठ, झूठ, सरासर झूठ।
है, ठीक है ना, सारा झूठ नहीं है। आ, नहीं आ, आप आप तो उनकी उनकी जो है ना संरक्षक है, तो आप उनका समर्थक रखेंगे नहीं, ये
ठीक है आई सिंह जी, इफ्रा जी, आप थोड़ा सा
ये
गलत है,
आप थोड़ा
कमी है दिक्कत इनको।
बिल्कुल नहीं नहीं नहीं।
सा गले को शांत कीजिए।
ये कोई क्वेश्चन करता है तो उसी को
आज हम
आपको मैं
देश विरोधी की
अनिल जी,
आरटीआई
संरक्षक बताना चालू कर
देखिए
देश
एप्लीकेशन अभी दो मिनट
देते हैं।
विरोधों की
में निकाल के देती हूँ।
ये लोग सुने नहीं,
बात करोगे तो हाँ नहीं, देश विरोधी
सर आप
नहीं सुनो ना जनता की
हम हम नहीं
प्लीज़ ये,
आवाज़।
हम नहीं कहते, आप खुद अपने आप बन
मैं एक सेकेंड,
नहीं नहीं,
जाते हो, हम नहीं कहते
सुनिए,
ये आप ही
किसी को देश
सुन लीजिए,
जो कोई क्वेश्चन करना चालू कर दे कोई भी।
विरोधी है, गलत बात।
देखिए आई सिंह जी, चुनौती तो है।
आप जो देश विरोध की बातें आप करते हो, मैं नहीं कहता हूँ।
कौशिक जी जरा ये इनको दिखा दीजिए, ये
आई सिंह जी, आप
आशिमा आशिमा बहुत हैरानी की बात है, मैं बहुत देर से सुन रहा हूँ।
आरटीआई इनको दिखा दीजिए, आरटीआई का जवाब इनको दिखा दीजिए। आप आप खुद समझेंगे कि सच बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं।
जिस तरीके से आईपी सिंह को घेर कर जो है काउंटर अटैक किया जा रहा है, उनको बोलने नहीं दिया जा रहा है, बातों को घुमा घुमा के जो है पोलिटिसाइज करने की कोशिश
वही वही ठीक है, इसीलिए मैं इसीलिए मैं
बस बस बस, मेन बात ये
की जा रही है। हम बजट पर डिस्कस करने के लिए बैठे हैं, आप नोटबंदी की बात कर रहे हैं। इस देश में यदि आर्थिक मंदी है या सुस्ती है, उसके अंदर सारे फैक्टर फैक्टर जिम्मेदार हैं।
विकल्प क्या हो सकते हैं? बिल्कुल।
अनिल पांडे जी ने बहुत अच्छी बातें कही हैं, लेकिन आप उससे हटकर दूसरी तरफ जा रहे हैं। आप
जी,
अजय जी किसको घेरा
एक तो एक एक चीज एक
बिल्कुल वही अनिल जी के पास
जाए?
चीज एक चीज समझ
मैं जाने की कोशिश कर रही हूँ।
अजय जी किसको
लीजिए, मैं मैं अभी मैं
अनिल जी।
घेरा जाए?
मैं अभी मैं अभी नो मैं नहीं
नहीं, घेरा नहीं जाए, आप देश के हित की
किससे सवाल किए
आप
बात करें, आप
जाए?
मैं मैं कह रहा हूं, आप सुन
देश हित की बात
आप
लीजिए मेरी बात को,
करें, घेरे नहीं।
देश हित आप हमें समझाएँगे।
मैंने भी आपकी बात सुनी है, मेरी भी बात सुन लीजिए, आप जो है ना मेरी बात भी सुन लीजिए।
जी बोलिए,
देखिए, आप कह रहे हैं कि नोटबंदी से नुकसान हुआ है, चलिए हो सकता है बिल्कुल हुआ होगा, मैं मान लेता हूं,
बिल्कुल हुआ है।
बोलने दीजिए।
लेकिन नोटबंदी के अलावा जीएसटी भी इसमें बहुत बड़ा फैक्टर है, सिर्फ एक एक फैक्टर नहीं है इसके अंदर जिम्मेदार। भारत सरकार ने, मैं देखिए बोलने दीजिए जितेंद्र जी, एक जो है प्रयोगशाला के रूप में इसको इस्तेमाल किया, एक के बाद एक के बाद चीजें लेकर आते चले गए और उस प्रयोग से कितना नुकसान हुआ है वो आज हमारे सामने है।
नहीं, हम तो मना नहीं कर रहे हैं, जीएसटी है। हाँ, जीएसटी है।
हम्म
लेकिन आप सिर्फ एक फैक्टर के ऊपर घसीटे या टारगेट करें,
तो वो नहीं हो सकता है, बिल्कुल।
अजय जी
वो वो नहीं हो सकता है,
अनिल जी,
गलत नीतियों की चर्चा भी
ठीक है।
फैक्टर की बात नहीं कर रहे,
ना करें।
ठीक है।
और दूसरा दूसरा नोटबंदी से जो ब्लैक मनी जो घूम रहा था रियल एस्टेट मार्केट में, उस पर लगाम लगी है, बहुत सी जगह लगाम लगी है।
भाई वो तो सारा आ गया वापस।
आज सारा ट्रांजैक्शन ऑनलाइन है भारत सरकार की नजर में, जिसकी वजह
गलत कह रहे हैं,
क्या बोल रहे हैं आप?
से वो पैसा वो पैसा बंद हो
सारा वापस आ
अनिल जी,
गया।
गया बैंक के पास।
ठीक है
और आप कह रहे हैं जो जाली
मैं मैं
ठीक है
करेंसी छप रही थी,
मैं मैं
अनिल जी, आप अपना पक्ष रखिए।
जो मार्केट में पड़ी हुई थी, आज वो बंद है।
आपको क्या लगता है कि क्या
अजय जी, अजय जी आप वरिष्ठ
और जब नोटबंदी हुई थी कितना
आप कौन सी बात कर रहे हैं?
पत्रकार हैं, अजय जी आप वरिष्ठ
पैसा कितना पैसा बाहर मिला, सड़कों पे मिला,
सर आप इस तरह से
पत्रकार हैं, गुमराह नहीं
नाली
चर्चा कर
कीजिए।
पे मिला, आग लगाई गई,
पाएँगे?
आप मुझे बताएँ अजय जी, आप
उसकी उसकी गिनती कौन करेगा? आप जैसे
आप इस तरह से चर्चा कर
वरिष्ठ हैं, आप मुझे
आप जो
पाएँगे सर?
बताइए, सारा पैसा ऑनलाइन
आपने सिर्फ आपने सिर्फ पूर्वाग्रह से ग्रसित हैं, आप जो निष्पक्ष बात कीजिए, सही बात कीजिए, तब हम बात करेंगे।
अजय जी आप वरिष्ठ हैं, आप क्या बोल रहे हैं जरा बताइए आप हमें।
इस तरह की बात है नहीं। आप आप सिर्फ जो है सारे सेक्टर जिम्मेदार हैं और इसके लिए मैं मैं बिल्कुल भी बरी नहीं कर रहा हूं भारतीय
और इस फैक्टर पर किस तरह से काम हो सकता है?
सारा
जनता पार्टी को।
हम
ऑनलाइन ट्रांजैक्शन
भारतीय
अर्थशास्त्री अनिल पांडे
है और
जनता पार्टी ने जिस तरीके
हमारे साथ हैं।
पीएफआई की फंडिंग सवा सौ करोड़ से ज्यादा हो जाती है,
से बिल्कुल बिल्कुल Bharatiya
अरे
सरकार को
जनता पार्टी ने जिस
सर, अनिल पांडे जी
पता नहीं चलता है।
तरीके से काम किया है
के पास जाने दीजिए ना मुझे।
ये कौन सा ऑनलाइन है, किसके नजर में है ये?
उसके लिए वो दोषी हैं, उनको जो है उनको जो है इकोनॉमी में रिफॉर्म की आवश्यकता है, उस पर काम करें। अनिल पांडे जी अच्छी बात कह रहे हैं, उस पर करना चाहिए, इनकम टैक्स में
अनिल जी,
अजय जी आप बच
छूट देनी चाहिए,
इकोनॉमी दुरुस्त।
के निकल रहे हैं ना, आप सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं।
एटीसी में छूट देनी चाहिए, सारे उत्पाद बढ़ रहे हैं, लेकिन आप जो है हर चीज को पॉलिटिकल एंगल से देखते हैं, उसी पर कोसते रहते हैं, पानी पी पी के कोस रहे हैं।
आपने कहा कि सारे ट्रांजैक्शन सरकार की नजरों में है। अरे क्या हुआ डिजिटल ट्रांजैक्शन से हुआ क्या?
अरे निष्पक्ष बात कीजिए ना, निष्पक्ष बात कीजिए उसके ऊपर।
अजय जी डिजिटल ट्रांजैक्शन से हुआ क्या?
ठीक है, अनिल जी से समझ लेते हैं कि इससे होता है
आप कहते हैं सरकार की नजरों में है।
और इससे
कुछ।
पीएफआई की फंडिंग सवा सौ करोड़ से ज्यादा हो जाती है, सरकार को पता तक नहीं चल पाता है।
ये हुआ है कि आज पारदर्शिता आज पारदर्शिता आई है डिजिटल से ये हुआ है, डिजिटल से ये हुआ है, जो लोग पहले करोड़ों का व्यापार कर रहे थे मगर बिल नहीं देना चाहते थे, आज आप छोटे से छोटा कुछ करने जाओ तो आपको व्यापारी कहता है बिल देंगे हम। पहले बिल देने को, मैंने गोल्ड सेक्टर में देखा था कि करोड़ों का गोल्ड का व्यापार कर रहे थे लोग बाग और उनके बिल लेने जाओ तो बिल नहीं थे, मगर आज आप
आप ही की सरकार, आप ही की सरकार कह रही है ना पीएफआई की फंडिंग हुई है सवा सौ करोड़ रुपए, कैसे हो गई?
तो टैक्स कलेक्शन इंक्रीज क्यों नहीं हुआ है?
ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो रहा है सरकार की नजरों में, कैसे नहीं आया? आप बताइए मुझे।
बिल्कुल इसके लिए मैं कह रहा हूं सरकार जिम्मेदार है इसके लिए। अभी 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 जैसे अभी देखिए
बस यही सवाल है, यही सवाल है, सवाल तो यही है ना।
आ,
ठीक है सर, सवाल
संजीव जी, अभी जैसे आईपी सिंह
आप देखें तो पीएस
हो गए हैं, जवाब
बात कर रहे हैं,
को पकड़ा ना,
ले लें।
देखिए मैं
सरकार ने पकड़ा
सर, जवाब ले लें।
मैंने अभी कहा, मैं नहीं मैंने अभी कहा कि मैं Bharatiya Janata Party को बरी नहीं कर रहा हूं।
ना, अगर फंडिंग हुई है तो सरकार ने पकड़ भी लिया, सरकार ने बता भी दिया कि किसके खाते में कितने आए,
अभी आप जीएसटी की बात कर रहे हैं, होटल
क्या पकड़ लिया सरकार?
सरकार ने तुरंत पकड़ा और
इंडस्ट्री के अंदर, होटल इंडस्ट्री आईपी सिंह जी, होटल इंडस्ट्री के अंदर लोगों ने बिना जीएसटी के बिल देना शुरू कर दिया है कि हम बिल नहीं देंगे, आप ऐसी ट्रांजेक्शन
तुरंत पकड़ा।
ठीक है, अब अनिल जी के पास चलते हैं।
कर लीजिए।
अनिल जी से थोड़ा समझ लेते हैं स्थिति जो है।
तो हर फैक्टर जिम्मेदार है इसके लिए, लेकिन एक फैक्टर के लिए कोसना सरकार को
अनिल जी, इकोनॉमी दुरुस्त
सवाल सरकार से ही होंगे ना।
गलत है।
करना सरकार के सामने बड़ी चुनौती है। क्या विकल्प है उनके पास कि इस चुनौती को कैसे पार कर पाएँगी? क्या कर पाएगी सरकार?
आप मुझसे पूछ रहे हैं?
जो
अनिल जी से।
अच्छा।
जो आशिमा जी जो पीछे स्थिति थी सरकार की दो तीन महीना पहले, देखिए अगर आप इसको पीछे से ऑब्जर्व करें, आपने देखा होगा कि अमूमन होता आया, चूंकि एक हमारी अर्थव्यवस्था का जो सबसे बड़ा आधार है कृषि, हमारी एग्रीकल्चर बेस्ड इकॉनमी है, कृषि को जीडीपी में जोड़ा ही नहीं जाता है।
जी।
अब तक के पहले क्या होता है, ये भी अपवाद है, पता नहीं कैसे हुआ, ये शोध का विषय है कि अप्रैल जब खरीफ का खरीफ के फसल के बाद, रबी के फसल के बाद, मतलब अप्रैल मई में और इधर नवंबर दिसंबर में अर्थव्यवस्था में चाहे जो सुस्ती हो लाइन पे आ जाती है, क्योंकि उधर फसल तैयार होती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन इस बार अक्टूबर और नवंबर में भी अर्थव्यवस्था का सुस्त रहना ये चिंता देने वाला, चिंता देने वाली बात थी।
हम्म।
अब इसमें तीन चार बातें हैं बहुत, उसमें तो इसके लिए तो कायदे एक अलग से सेशन चाहिए, लेकिन फिर भी मैं संक्षिप्त करने, संक्षिप्त में कहने की कोशिश करूंगा।
जी जी जी।
डिमोनेटाइजेशन और जीएसटी ये दोनों अच्छे हैं कि बुरे हैं, इसको किनारे रख के अगर इस पे चर्चा कर ली जाए कि किसका सबसे ज्यादा, मतलब सबसे ज्यादा कौन फैक्टर रहा है कि जिसकी वजह से अर्थव्यवस्था पे भार पड़ा है।
हम्म। असर पड़ा है। हम्म।
अगर डिमोनेटाइजेशन को देखा जाए तो डिमोनेटाइजेशन बुरा नहीं था मेरे ख्याल से।
जी।
मैं एग्री हूं आपसे।
Demonetisation, let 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 me complete first please.
sir आप लोगों के बोलने दीजिए उनको। जी जी।
Demonetisation के तुरंत बाद जीएसटी ला देना, और वो भी बिना तैयारी के, बिना तैयारी के जीएसटी ला देना, ये देश पे और देश के व्यापारियों पे, अर्थव्यवस्था पे भारी पड़ा।
हम्म।
डिमोनेटाइजेशन की बात आप लोग कर रहे थे, डिमोनेटाइजेशन से देश को बहुत लाभ हुआ।
हम्म।
थोड़ा सा आप लोग चर्चा को और गंभीर बना, में एक तरफ आपको ले आता हूं।
हम्म।
शायद पहली बार ऐसा हुआ है। और पीछे ले चलिए, लेहमन ब्रदर्स का जब इसके पहले स्कैम हुआ था, पूरा विश्व हिल गया था, उस समय भी ग्लोबल स्लो डाउन था। उस समय सरकार के पास पैसा नहीं था, लोगों के पास पैसे थे। आज स्थिति ठीक उलट है भाई साहब, सरकार के पास पैसा है, लोगों के पास पैसे नहीं है।
हम्म।
ये ये स्थिति है, ये अर्थव्यवस्था की
जी
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
स्थिति है।
जी।
इसका मतलब ये होता है कि सरकार अर्थव्यवस्था को थाम सकती है, सरकार असहाय नहीं है।
हम्म।
और सरकार के जो प्रयास लगते हैं, जिस तरह से सरकार का क्विक रिस्पांस होता है, दिख रहा है, वो लगता है सरकार थामना चाहती है, सरकार की संवेदनशीलता को दर्शाता है।
हम्म।
अब स्थिति संभल पा रही है, कितना टाइम लेगा ये तो वक्त आने वाले बताएगा, लेकिन जीएसटी ने वाकई में जीएसटी ने बहुत नुकसान किया है।
हम्म।
व्यापार को, व्यापार की स्थिति खराब करने में जीएसटी का बहुत बड़ा योगदान है, और उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ
ऐसी जी आपने सुना होगा, अब अनिल जी कोई पार्टी से ताल्लुक नहीं रखते हैं, अर्थशास्त्री के तौर पर उन्होंने बात रखी है।
और एक एक एक
आशिमा, मैंने भी जीएसटी को टारगेट किया, जीएसटी जिम्मेदार है।
और जी तो जीएसटी ने नुकसान,
डिमोनेटाइजेशन से, मैम डिमोनेटाइजेशन से ए, एक सेकंड, एक सेकंड
देखिए देखिए मैं बता दूं, जीएसटी जिम्मेदार नहीं है। सर सुनिए सुनिए,
कमाल की बात कर रहे हैं, कमाल की बात
सर आप अर्थशास्त्री हैं अनिल
मैं बता रहा हूं
कर रहे हैं।
जी, आप
प्लीज
आपने तो विरोध करने की
उनकी बात को
मैडम
सरकार
नकार रहे हैं,
एक
रखी है।
सर, मैं बता रहा हूं
मैडम एक
आपसे तो बेहतर समझते
एमएसएमई सेक्टर पूरा
सर, बेहतर हम भी
होंगे वो।
डूब गया, छोटे छोटे व्यापारी पूरे डूब गए,
समझते हैं, हम भी अनपढ़ नहीं
भैया
छोटे छोटे होटल उद्योग
बैठे यहाँ पे।
चलिए जितेंद्र जी कैसे,
डूब गए जीएसटी की वजह से, लोग काम
मैम एक सेकंड, अभी
देखो मैं बता रहा हूं ना,
नहीं कर पा रहे हैं जीएसटी की वजह से।
मैं अपनी बात पूरी कर दूं।
जीएसटी बुरा नहीं है, जीएसटी बहुत अच्छा कदम था,
संगठित
ठीक है जितेंद्र जी आऊंगी, पहले अनिल जी को बात पूरी कर लेने दीजिए, फिर मैं आपके
परंतु अच्छा ठीक है
पहले
पास आती हूँ।
करवाइए, फिर हम बोलने का मौका दें।
जी अनिल जी।
जितेंद्र जी, पहले संगठित और असंगठित क्षेत्र को समझना पड़ेगा। जीएसटी बुरा था, मैंने जीएसटी को बुरा कहा ही नहीं, मैंने कहा जीएसटी का प्रभाव
हम्म।
आप जिम्मे जीएसटी को
तुरंत
रहा था
जिम्मेदार बता रहे हैं,
लाना गलत था।
नहीं नहीं, मैंने कहा जीएसटी का प्रभाव रहा है,
हम्म।
यही तो दिक्कत है समझने की।
जीएसटी का प्रभाव रहा है। मैं किसी राजनीतिक पार्टी का प्रवक्ता नहीं हूं, मेरी जितनी समझ है मैं वो कर, मैं उसका विश्लेषण करने की कोशिश कर रहा हूं जितनी मेरी समझ है।
मैं ये नहीं कह रहा,
हम्म।
मैं ये कह रहा हूं कि डिमोनेटाइजेशन और जीएसटी में जब दोनों का आप कंपैरिजन करेंगे, इन कंपैरिजन टू जीएसटी, उसकी बात कर रहा हूं, डिमोनेटाइजेशन का उतना फर्क नहीं रहा।
हम्म।
जैसे डिमोनेटाइजेशन के डिमोनेटाइजेशन के वजह से सरकार की नजर में सारी चीजें आ गई, और कोई चीज जब कोई भी व्यवस्था लागू की जाती है तो उसका असर आता है।
जी।
लेकिन आज इसको नोट कर लीजिए, भारत की और <coughs> क्षमा करें, भारत की अर्थव्यवस्था में डिमोनेटाइजेशन का वो रोल रहेगा, ये आने वाले तीन चार पांच सालों में जब ये दिखेगा, जब अपने असर इसका आना शुरू रहेगा, हमारी आपकी नस्लें इस पे फख्र करेंगे कि हम अर्थव्यवस्था को सुधारने के लिए काम हुआ था।
जी। जी।
मैं एग्री हूँ आपसे,
अगर सब कुछ सही रहा तो,
हम्म।
मैं एग्री हूँ
अगर गवर्नमेंट ने जीएसटी और इस सब छोटी छोटी चीजों पे काबू पा लिया तो, लेकिन नौकर इसमें मैडम, हाँ,
लेकिन काबू कैसे पाया जाएगा सर? जी।
जी,
सबसे पहली बात इनके अपने नौकरशाही को पेच कसना होगा। अब जैसे डिमोनेटाइजेशन सही था, लेकिन इनकी नौकरशाही उसके लिए भी पर्याप्त तैयारी नहीं थी इनके पास, बैंकिंग व्यवस्था इनका बैंकिंग व्यवस्था सपोर्ट नहीं कर पाई, कारण जो भी रहा हो, मैं भ्रष्टाचार जैसे मुद्दे पे नहीं आना चाहता हूं, फिर दूसरी तरफ चला जाएगा।
जी। जी जी जी।
और एक आप लोगों से विनम्र निवेदन है सारे पैनलिस्ट लोगों से, यहाँ ये बहुत गंभीर चर्चा हो रही है, हम लोग बजट में हैं, भारत के भविष्य पे हैं, कम से कम एक साल का भविष्य तो ये बजट तय ही करेगा।
हम्म। और जनता तक बात पहुंच पाए।
आप लोग कश्मीर से लगायत कन्याकुमारी तक और दिन किसी दिन बैठ लीजिएगा,
हम्म।
बिल्कुल सही बात कही आपने।
लेकिन आज बजट पे रहिए।
बिल्कुल।
और मैं एक एक बिल्कुल सर बस एकदम कंक्लूड करने जा रहा हूं, आप जो पूछेंगे मैं समझाने की स्थिति में तो नहीं हूं, लेकिन अपने भरसक विश्लेषण करूंगा।
पांडे जी एक चीज और समझाने का प्रयास करें, एक चीज, एक, एक चीज और आप समझा रहे थे तो ठीक ठीक ठीक, नहीं नहीं ठीक है।
दूसरी चीज, मैं यहां यह नहीं कहूंगा कि आप गलत डाटा कोट कर रहे हैं चौधरी साहब, एक डाटा आप गलत कोट कर गए हो सकता है, लेकिन आप सीधे किसी की बात करना, अगर आपको बात गलत लगती है तो डेटा दीजिए, नहीं तो स्वीकार कीजिए। मैं अगर आपकी बात को, मेरे पास डेटा होगा तो मैं आपकी बात को काटूंगा, नहीं तो स्वीकार करूंगा।
नहीं बिल्कुल बिल्कुल, बिना वजह हम बात नहीं करते, नहीं नहीं
बिना वजह किसी को बात काट के और गर्दन पे दबाव दिया जाए शब्दों के
तो सर
बिना
अलावा तो ठीक
विकल्प
बात हम बात नहीं
है।
क्या हो सकते हैं सरकार के सामने?
करते।
विकल्प सरकार, देखिए आज का बजट
चलिए एक मिनट, एक मिनट सर, जितेंद्र जी बहुत उतावले हो रहे हैं।
जी।
जितेंद्र जी क्या आप क्या कहना चाहते हैं बताइए।
नहीं, जैसे मेरे बड़े भाई अर्थशास्त्री हैं, मैं तो इतना बड़ा अर्थ किसान का बेटा हूं, मैं तो किसान की बात करूंगा, मैं अर्थशास्त्री हूं। मैं तो ये कहना चाह रहा हूँ जीएसटी बहुत अच्छा कदम था, परंतु उसमें जो खामियां थी, आधा अधूरा जो लगाया, अब जैसे मैं बताता हूं आपको, पोर्टल इनका साथ नहीं दे रहा है।
हम्म।
अब इनको बीजेपी वालों को ये समझना चाहिए, जो पहले यूपीएनआईसीसी काम कर रहा था इसके ऊपर अन्य अन्य राज्यों में, इन्होंने उसको ना देकर टेंडर इन्फोसिस को दे दिया।
हम्म।
जब आपका पोर्टल ही काम नहीं करेगा, उससे क्या स्थिति हो रही है व्यापारी की? व्यापारी तो पैसा दे रहा है, टैक्स भी दे रहा है, परंतु कभी इनका पोर्टल ठीक से जब काम ही नहीं करा, कभी ओटीपी नहीं आएगा, लेट हो जाती है रिटर्न। अब मुझे बताइए, आप एक महीने की रिटर्न भरने के लिए व्यापारी पर इतना बर्डन डाल दोगे, हर डेली के सौ रुपए की जुर्माना है, और जब आपका पोर्टल काम नहीं करेगा तो उससे कमर टूटेगी, व्यापारी की नहीं टूटेगी, व्यापारी बेकार हो जाएगा।
जी अनिल जी। हम्म।
इसीलिए नब्बे परसेंट हमारा देश का छोटा व्यापारी है, बड़ा व्यापारी इस बात पर ध्यान नहीं देंगे। क्या लालच है इन्फोसिस से, जो हमने चेयरमैन को बुला लिया। अरे चेयरमैन से बुलाने से क्या मतलब है? आज एक व्यापारी को अपना मोबाइल और मेल आईडी अपडेट करने के लिए सोलह सोलह दिन महीने महीने में लग रहे हैं। जो एक सेकंड काम उससे उसमें जो पेनल्टियां पड़ रही है उनको कौन जिम्मेदार होगा? ये ये इनकी गलती है, सरकार क्या कर रही है? पर्दे के पीछे कोई ना कोई ऐसा लिंक छोड़ देती है अगर इनकी रिटर्न ना जाए और जो पीछे से लेट फ़ीस का पैसा है उसको झोली भर
आई सिंह जी, क्या
चौधरी जी आप चौधरी
ली जाए।
ये ऐसा ही है?
जी आप चौधरी जी आप गलत गलत
लोगों से पैसा इकट्ठा करने का काम इनका,
एक एक सेकंड नहीं
चौधरी जी आप आ, आप मुद्दे से
लोगों से पैसे
जीएसटी
भटक के आप गलत जा रहे हैं।
लूटने का काम कर रहे हैं।
चौधरी जी आप नहीं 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 चौधरी
मैं कभी बता रहा हूँ आपको अंदर तक की, आपको
चौधरी साहब
जी आप
जानकारी नहीं है।
नहीं एक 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 मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट
चौधरी जी जो सही मुद्दे देना चाहिए वो ना देखे आप बार बार जो है ना
अरे
एक मिनट एक मिनट
राजनीति में चले जाते नहीं नहीं आप
मैं बीच में नहीं मुझे पूरी
चौधरी साहब
राजनीति में चले जाते हैं।
बात करने दीजिए।
चौधरी साहब थोड़ी देर थोड़ी देर थोड़ी
अरे मुझे पूरी बात तो कर लेने दीजिए।
अपनी पूरी बात आपका सेंस ही मैं
सर
मैं पूरी
समझ गया कि आप बार बार राजनीति में खींच ले जाते हो। आप आज अर्थव्यवस्था की तरीका की जो बात है वो करें वो ना करके आप ये दे नहीं जी G S G S T G S T में बार बार जब ज़रूरत पड़ी है उसमें जो है ना जहाँ ज़रूरत पड़ी है वहाँ चेंजिंग करी गई है उसमें बार बार विचार किया है।
है, मैं गलत कह रहा हूँ क्या? अरे लोगों से पैसे जमा हो रहा नहीं हो रहा लेट पेनल्टी से। आप, आपको लोगों को पैसा देना चाहिए, आप ले रहे हैं उनसे एन can तरीके से। देखो, बेवजह की बहस मैं करता नहीं हूँ ना। मैं मुझे मैं, मैं देश की बात कर रहा हूँ, तुम्हारी सरकार की बात नहीं कर रहा।
जी देखो कोई भी कदम अगर नया उठाया जाएगा तो उसमें थोड़ी बहुत कमी पेशियाँ आती हैं।
अभी आप कह रहे हैं देश की बात करें,
और समय समय पे उसका जो है ना उसका जो है ना
अभी आप कह रहे थे देश की बात करें, मैं देश की बात कर रहा
अनिल जी,
और समय समय पे उसका सुधार किया जाता है जितेंद्र जी मगर आप उसको एकदम नकार दो कि ये गलत हो
हूँ, सरकार की बात नहीं कर रहा। देश से देश को क्या क्या नुकसान हो रहे, आप सुन लीजिए।
नहीं
गया तो ये गलत है आपका।
आपको नहीं सुनना तो अलग बात, ना सुने, पांच राज्यों से
नहीं नहीं। नहीं मैं तो सुन
नहीं
चले गए,
रहा हूँ मगर आप सुनने
नहीं
जनता जवाब दे देगी।
वाली बात नहीं कर रहे मैं आपकी बात सुन
नहीं सुनना तो
चलिए जितेंद्र जी आपने अपनी बात
रहा हूँ।
सुनना
मेरा कहने का मतलब मेरा तो यही
रखी।
सुनना
कहना है कि
अनिल जी
नहीं, मुझे एक एक सब्जेक्ट पे
आप अच्छी अच्छी बातें रखें।
मैं वापस आपके पास आना चाह रही हूँ।
बोलने दो ना इनको, मैं एक एक सब्जेक्ट पे जवाब देना चाहूँ, मैं नोटबंदी पे जवाब दूंगा, मैं इनको जीएसटी पे जवाब
सुनना सुनना तो सुनना सुनना
जितेंद्र जी सुन लीजिए, आपने सवाल कर
दूंगा, मैं किसानों पे
नहीं सुनना
दिया ना सर, अब अनिल जी से थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक है
नहीं, मैं कह रहा हूँ किसानों को उचित दाम दिया ना, ना जब देश की सुनो,
सुनना
आज किसानों को जो हम आज किसानों को जो ये आज बीजेपी सरकार जो कर रही है शायद पहले नहीं हुआ है।
किसान हमारा देश की जो है जड़ है। अरे मेरे भाई सुनो, क्या कर दिया?
आज हमने फ़सल फ़सल बीमा हमने दिया है फ़सल बीमा हमने दिया है किसानों को छह हज़ार रुपए हमने दिए।
सर, क्या कर रही है नहीं कर रही है वो दिख रहा है आपको, उसको बताने की जरूरत नहीं है। हम यहाँ बजट को लेकर बात कर रहे हैं।
तो हम किसानों के लिए बहुत कुछ दे रहे
एक
चलिए
अरे
एक थोड़ा
अनिल जी से समझ लेते
गन,
सुनते तो हो नहीं आप लोग,
हैं। अनिल जी,
आशिमा आशिमा जी थोड़ा फिर
आप है तो अपनी रोटी
गन,
करेक्ट
सेकनी है,
गन्ना की कीमत हमने बढ़ाई है पहले गन्ना का
आशिमा आशिमा
आपको लोगों से कोई मतलब
सिर्फ
भुगतान नहीं होता था आज
नहीं है, आपको सिर्फ रोटी सेकनी है,
किसानों को सौ सौ रुपए देने
आशिमा जी
राजनीतिक रोटी।
की, देखिए आपका पता है आपका प्रॉब्लम क्या
आशिमा जी
अरे देश का मुद्दा है, देश के लोगों को फायदे के लिए बात करने दो, आप हमें बोलने क्यों नहीं देते?
है, आप लोग पूरा आपका फोक जो आपका पूरा आपका पूरा फोकस जो है, आप कह रहे हैं आपने किसानों को ये दिया, आपने
नहीं आपका
आप सरकार को बचाने पे लगे
किसानों को वो
सर जो
हुए हैं यार,
दिया।
आप कर...
हम कह रहे हैं जनता का फायदा होना चाहिए,
सवाल
आप जितेंद्र जी का ये कहना सही है कि व्यापारियों को जीएसटी का जो पोर्टल है जीएसटीएन बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहा, इसमें कोई दो राय नहीं, व्यापारी परेशान है, व्यापारी के साथ साथ उनके सलाहकार भी
देखिए, सवाल ये है कि हमको
उसके कारण लेट फीस लगती है।
परेशान है, इसको मानना ही पड़े।
नहीं हमने हमने कहा एक चीज़
एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड।
सुन लीजिए आई सिंह जी, सुन लीजिए
दूसरी चीज जितेंद्र जी, मैंने इन्फोसिस के चेयरमैन का नाम नहीं लिया था, मैंने इन्फोसिस के senior vice president mister Raghupati और वाइस प्रेसिडेंट रंगनाथन की बात करी थी। उनको गवर्नमेंट ने उनसे कॉल किया है, उनको बुलाया है या कहा है, ये बात किया है। मैंने नाम नाम भी स्पष्ट कर दे रहा हूं, सीनियर प्रेसिडेंट मिस्टर रघुपति और vice president mister Ranganathan. Government उनसे कही है कि आप इसको सुधार कीजिए।
सी
जीएसटीएन पे अब जीएसटीएन वाली बात पे आप कर रहे हैं, इसमें करना क्या चाहिए सरकार को?
सर ध्यान दिएगा आप आई सिंह जी।
मान लीजिए सिर्फ जीएसटीएन के उसको सुधार कर दे। जीएसटीएन का उदाहरण है, आप कह रहे हैं कि अभी आपने एक संस्था का नाम लिया कि गवर्नमेंट ने उनको देकर उनको क्यों किया, क्योंकि जीएसटीएन पे मैंने बहुत वर्क, जीएसटी पे मैंने बहुत वर्कशॉप किया है, काफी वर्कशॉप किया है, इसमें जीएसटी लागू होते ही, और यूपीडीएफ का मैं ज्वाइंट सेक्रेटरी भी हूँ डेवलपमेंट फोरम का, तो इसको थोड़ा सा नजदीक से देखने का मौका मिला है, इन्वेस्टर समिट हो या सब में सब में थोड़ी बहुत मेरी सहभागिता रही है।
हम्म हम्म हम्म
जो सरकार के सिस्टम, जो सरकारी एजेंसी है, इनके बस का, ये तो भारी भरकम शब्द हो जाएगा, मैं वापस लेता हूँ, लेकिन शायद सरकार को लगा कि ये सक्षम नहीं है, मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ ये अक्षम है, इसीलिए गवर्नमेंट को देना पड़ा।
जी। हम्म।
उदाहरण के लिए जो इनकम टैक्स का है, इनकम टैक्स का अब इनकम टैक्स की साइट अब पूरी तरह से लोड ले रही है, जरा सा भी उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है। जीएसटीएन के साइट पे क्या हो रहा है, जहां डेढ़ लाख हो जा रहा है, वहां जा रहा है कि डेढ़ लाख एक साथ लोग एक्सेस कर रहे हैं और इस साइट इस पोजीशन में नहीं है कि आगे कर सके। तो मान लीजिए जीएसटीएन का सब सही रिटर्न टाइम होने लगा, सब कुछ होने लगा, एकदम टाइमली रिटर्न फाइल हो गया, सब कुछ हो गया वेल विद इन टाइम, तो क्या इससे व्यापारियों की इनकम बढ़ जाएगी? नहीं।
हम्म।
व्यापारियों की इनकम सुधारने के, व्यापारियों की आय बढ़ाने के लिए, व्यापार और व्यापारियों की आय कैसे बढ़ेगी? जब व्यापारिक स्थिति बनेगी।
जी।
देश में व्यापार का माहौल बनाना, व्यापारिक स्थिति बनाना, ये सरकार की जिम्मेदारी है। सरकार अपने इससे मुकर नहीं सकती है, ये बनाना ही चाहिएगा।
I Singh ji ये हम्म।
व्यापारी परेशान है, व्यापारिक स्थिति देश की बहुत अच्छी नहीं है।
हम्म।
हालांकि यह भी कहना पड़ेगा सरकार पूरी तरह संवेदनशील है, सरकार प्रयास कर रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
क्या क्या प्रयास करें
लेकिन सर अभी प्रयास कर रहे हैं, लेकिन नाराजगी।
सर, लेकिन एक चीज है ना, अगर
जी।
पांडे जी की सबसे बड़ी खासियत है कि आलोचना तो कर रहे हैं, लेकिन लास्ट लाइन जो वो बोल रहे हैं बिल्कुल पॉलिटिकल बोल
यहाँ पे प्रॉब्लम देखा जाए,
नहीं, मैं कारण, मेरे पास कारण
रहे हैं वो।
देखिए
है,
सेफ।
प्रॉब्लम हमारे, देखिए प्रॉब्लम,
मैं मैं लास्ट अपडेट कर रहा हूं। जैसे मैंने आपको कहा कि जीएसटीएन पे 31 तारीख कल
जी
भैया 2017 में जीएसटी लगा था, अब कौन सा साल चल रहा है
था सर, जुलाई
चलिए इफ्रा की बात सुन लेते हैं।
नहीं नहीं,
2017।
जी जी
यार?
आ, आप
बताओ, व्यापारी
हम
जितेंद्र जी आप
आज ही
100,
लौट के वहीं आ जाते हैं।
परेशान है।
जीएसटी, आज जीएसटी की स्थिति बहुत सुधरी है, पहले
मैं इसलिए मुझे कहना, मैं नहीं, मेरा, मैं
हाँ तुम्हारे कहने से सुधर गए यहाँ बैठ
जैसी नहीं है, आप मान के चलें।
देखिए प्रॉब्लम,
के स्टूडियो में।
शुरू शुरू में लोग परेशान थे, अच्छी
सर आप दोनों के
हाँ हाँ,
तरह फाइल नहीं कर पा रहे थे, आज
कहने से कुछ नहीं होगा, जनता सब देख
मैडम एक
जीएसटी फाइल हो रहा
रही है, जनता को पता है।
टैक्सेशन,
है।
व्यापारियों में भेजो ना लोगों को।
टैक्स रिफॉर्म पे मैडम,
आप सब सुन लेते हो उसके बाद भी फिर वहीं पर अटक जाते
दे,
मैडम थोड़ा सा कहना पड़ेगा, जीएसटी के अलावा एक और भी कहना पड़ेगा।
हैं। सर मैं आऊंगी आपके पास।
इस सरकार ने,
देखिए, देखिए एक
इफ्रा जी एक सवाल। जी
सरकार ने ऐसा पहली बार हुआ है,
बात जो हमको बार-बार देखनी, एक बात जो हमको
सर मैं आ रही हूं आपके पास।
टैक्स रिफॉर्म्स में दिख नहीं रहा है।
बार-बार देखनी पड़ रही है, 125 करोड़ लोगों का हमारा देश है और सरकार इतनी बड़ी-बड़ी पॉलिसीज ला रही है 125 करोड़ लोगों के लिए, देश के लिए, और पीछे से कोई सिस्टम बैकअप है ही नहीं।
अभी एक और भी स्कीम है मैडम, जानकारी के लिए थोड़ा सा।
एक सेकेंड, पॉलिसी एडवेंचरिज्म, पॉलिसी एडवेंचरिज्म जिसको कहते हैं अंग्रेजी में, यानी पॉलिसी में आप एडवेंचर पे निकलते हैं, ये नहीं सोचते हैं कि अगर ये पॉलिसी थोड़ी सी गलत हुई, अगर हमारा पूरा पीछे से सिस्टम इतना स्ट्रांगली बैकअप ना हुआ तो आगे कितनी बर्बादी होगी।
हम्म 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 हम्म
यही जीएसटी में भी हुआ। बार बार बोला जा रहा है कि जीएसटी अपने आप में गलत चीज नहीं थी, लेकिन स-, सरकार ने ले आए, बैकअप कोई था नहीं, पॉलिसी एडवेंचरिज्म कर लिया और पूरे देश की अर्थव्यवस्था बर्बाद कर दी। डीमोनेटाइजेशन अपने आप में गलत चीज नहीं थी, लेकिन ना तो बैंकिंग सेक्टर तैयार थे, ना तो हमारे एटीएम तैयार थे, ना तो कुछ तैयार थे, और देश का तैयारी
बेसिकली तैयारी सरकार की नहीं थी जो जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
जिसको आप, आपको देखना है कि 125 करोड़ लोगों के लिए जब आप कोई पॉलिसी लाएं, अनलेस एंड अनटिल आप उसमें हजार प्रतिशत श्योर हो, आपको वो नहीं लानी चाहिए, क्योंकि अगर वो बैकफायर कर गया तो बुरी तरह बैकफायर करेगा।
हम्म हम्म हम्म
दूसरी बात हमको देखनी है कि अनएम्प्लॉयमेंट का जो एक रीजन रहा है, जो मोदी सरकार ने 2014 इनिशियल टर्म में कहा था, उन्होंने कहा था कि एग्रीकल्चर सेक्टर जो हमारा है, यानी फार्मर सेक्टर, उसमें जॉब जो है आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है, क्योंकि जमीन जितनी है उतनी ही रहेगी। उसमें फिफ्टी परसेंट, पचास परसेंट हमारे जो एम्प्लॉयमेंट यानी लोग हैं वो उसी में एम्प्लॉयड है एग्रीकल्चर सेक्टर में।
तो सवाल तो बहुत सारे हैं, लेकिन एक जवाब ले लेते हैं।
इन्होंने कहा था,
आई सिंह जी, आप जिस तरह से आपने सुना होगा इफ्रा खान का साफ तौर पर ये कहना है कि कहीं ना कहीं आ, सरकार योजनाएं तो ले आती है, पॉलिसी तो ले आती है, लेकिन जो स्ट्रांगली बैकअप होना चाहिए वो नहीं होता है, जिसका खामियाजा इस तरह से भुगतना आप हमेशा प्रयोग तो नहीं कर पाएंगे जनता के ऊपर।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
हम्म।
पूरी तैयारी करी थी। देखो, कोई भी काम, हमने एक पहले भी कहा था कि कोई भी काम शुरू करोगे तो उसमें शुरुआत में थोड़ी प्रॉब्लमें आती हैं, तो वही जो है ना व्यापारियों को सबको थोड़ी थोड़ी आई है, मगर अब उसमें इतना इंप्रूवमेंट हो चुका है कि हर आदमी समझ चुका है और तरीके से आज जो है ना अपनी फाइल जो रिटर्न जो फाइल कर रहा है, तो ऐसी बात नहीं है।
ठीक है।
मगर एक सोच बना लो कि हमें तो सिर्फ सरकार के अच्छे पे भी अच्छा काम है उसमें भी जो है ना गलत कहना है और गलत पे भी गलत कहना है, तो ये नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
जहाँ आप कहिए सरकार, आपका पूरा अधिकार है, जहां आपको लगे कि सरकार गलत है आप कह सकते हो, मगर सरकार के अच्छे काम है तो उनकी तारीफ भी करना चाहिए।
चलिए, सवाल तो बहुत है, चर्चा को हम जा चर्चा को यही
ये नहीं है कि आप अच्छे कामों पर भी बुराई करें।
आप कांग्रेस के अच्छे कामों की तारीफ करते हैं,
चलिए, अब जो है अब
बिल्कुल हम करते हैं,
बताइए दो
देखना होगा कि आने
बिल्कुल।
अच्छे काम बताइए उनके।
वाले बजट में क्या कुछ निकलकर सामने आता है और कितना उम्मीदों पर खरा उतरते हैं ये बजट, और उस Nirmala Sitharaman क्या इकोनॉमी को दुरुस्त कर पाएगी।
नहीं, हम तो कांग्रेस के अच्छे काम।
आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए इस बहस में, लेकिन अब आने वाला बजट ही बताएगा कि क्या लोगों की जो आशाएं हैं, उम्मीदें हैं, वो पूरा हो पाएंगी या फिर यहां पर भी मध्यम वर्ग उपेक्षा ही यहां पर उसके हाथ लगेगी। इसी के साथ इस खास बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए R9TV सिर्फ खबर के लिए।